आप इमानदारी से बताना एक संत की सभा में बैठे हैं बहु ज़्यादा काम करती है या बेटी ज़्यादा काम करती है ना तो उसके बाद भी बेटी प्यारी क्यों लगती है बहु प्यारी क्यों नहीं लगती है वह उससे ज़्यादा काम करती है उससे ज़्यादा ख्याल रखती है बेटी को चार दिन को आती है बहु जीवन भर साथ रहा जाती है एक बात याद रखना भारती संस्कती में किसी भी बेटी को लक्षमी नहीं कहा जाता है बलकि बहु को लक्षमी कह करके बुलाया जाता है किसी बेटी को किसी ने लक्षमी कहा है कन्या वले कह दिया जाए लेकि लक्षमी का रूप नहीं दिया जाता है रक्षा वन्नन पर बेटी की जनुट पड़ती है लेकिन दीपा वली जब आती है तो बेकी की नहीं हाथों में दीप लिय रहे बहु शोभा दिया करती है दीपा वली तो बहु की हुआ करती है दीप जलाती है रक्षा वन्नन पे तो राखी बानकर चली जाएगी मिठाई खाएगी कुछ पैसे भी ले जाएगी ध्यान रखना कमर साब आएगे खाएगे मज़े लेंगे लाश्त में बोल देंगे मज़ा नहीं आया धर तेरे की मर गए करकर के उन्ने के दिया मज़ा नहीं आया बहु तो घर में रहती है ना बहु तो लक्ष्मी है ना आश्तर किसी बेटी की आरती किसी माने नहीं उतारी होगी लेकिन बहु जब घर में आती है तो सास को दीप लेकर उसकी आरती उतारना पड़ती है बहु मंगल है, बहु सुब है बहु लक्ष्वती का रूप है बहु सरश्वती का रूप है जब बहु घर में आती है तुम्हारे बंस को अंसिपदान करती है और जब उन्हें संसकारित करती है तो यही बहु सरश्वती का रूप हो जाया करती है ध्यान रखिए और यही बहु लक्ष्मी का रूप हो जाती है बहुँओं को लात मारना यानि लक्षमी को लात मारना के समान पाप हुआ करता है ध्यान रखिए बहुए तो घर की शोभा होती है प्राण होती है बहुए ना हो तो तुम्हे कोई दादी कहने वाला नहीं मिलेगा तरस जाओगी ध्यान रखना नानी में तो ना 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 लिखा है दादी में तो दे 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 लिखा हुआ है जितने भी रिष्टे है आज तुम्हारा छोटा बेटा चाचा कहला रहा है तो बहु की बज़े से आज तुम ससुर जी कहला रहे हो तो बहु की बज़े से और आज तुम सासु मा कहला रही हो तो ये रिष्टे तुमने नहीं उस बहु ने आकर तुम्हे रिष्टे दिये है वो तुम्हारे बंस के अंस को यदी बढ़ाया है तो बहु ने बढ़ाया है किसी बेटी ने तुम्हारे बंस को आगे ने बहु ध्यानना कमा